Welcome to Cut It Short. अच्छा जी, आज हम आ, करने वाले हैं GDB आपका जेंडर स्टडीज़ का, जेंडर इश्यूज़ का। Sorry for not uploading any video क्योंकि uh, शादी सीज़न ऑन और बहुत बहुत ज़्यादा बिज़ी थी, पर इंशाल्लाह आज से आपकी वीडियोस धड़ाधड़ अपलोड होंगी। S T S six three zero complete होगा और जो भी अपकमिंग आपके असाइनमेंट्स और जी डी बीज़ आएंगी उनकी वीडियोज़ इंशाल्लाह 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 आपको मिलती रहेंगी ऑन टाइम। तो without getting any further delay हम स्टार्ट करते हैं और मूव करते हैं डिस्कशन क्वेश्चन की तरफ, जो कि है social isolation and loneliness are often considered to be the problem of growing age. Social isolation और लोनलीनेस को समझा जाता है कि ये बढ़ती हुई उम्र के uh, साथ लिंक्ड की गई प्रॉब्लम्स हैं। Do you think that loneliness is a problem for older man और older women who experience loneliness more than other? वो कहते हैं कि लोनलीनेस जो है ये प्रॉब्लम बढ़ती हुई उम्र के मर्दों की भी है और औरतों की भी है। Who experience experience loneliness more than the other, किसको ज़्यादा इस लोनलीनेस का सामना करना पड़ता है। Support your answer with real life examples and logical justifications. अब आपको अपना आंसर एक्सप्लेन करना है रियल लाइफ एग्जांपल्स के साथ और लॉजिकल जस्टिफिकेशंस के साथ, ठीक है। बात यही कही गया है कि हमें जो हमारी एजेस होती हैं, यंगस्टर्स होते हैं, हम लोग टीन एजेस होते हैं, फिर एडल्ट्स होते हैं, इनमें लोनलीनेस का इतना प्रॉब्लम नहीं होता। लोनलीनेस का प्रॉब्लम आता है जब हम बड़े हो जाते हैं, ज़्यादा बुढ़ापे की तरफ जाने लगते हैं, बहुत ग्रोइंग एज की तरफ जाने लगते हैं, तो ये देखा गया है कि इसका सामना बहुत होता है। तो उसमें अब सवाल ये आता है कि ज़्यादा कौन एक्सपीरियंस करता है लोनलीनेस, आया मर्द एक्सपीरियंस करते हैं या ख़वातीन एक्सपीरियंस करती हैं? तो हम इसके बारे में लॉजिकल जस्टिफिकेशन से बात करेंगे। अच्छा जी, पहली सबसे पहला पॉइंट जो इसमें हमारे जहन में आता है वो ये है कि we know that कि जो मर्द हज़रात हैं वो ज़्यादातर uh, उनका जो डेथ रेट है अर्ली एजेस में वो ज़्यादा है, ठीक है। हार्ट अटैक्स का उनका रेशो ज़्यादा है, बीमारियों का रेशो उनका ज़्यादा है और मर्दों की वफ़ात जो है वो जल्दी है, उनका लाइफ स्पैन कम है एज़ कंपैरेटिव टू वुमेन, ये देखा गया है। अब इससे ये होता है कि जो मर्द हज़रात हैं, जो शौहर होते हैं, वो वफ़ात पा जाते हैं, तो जो ख़वातीन हैं वो रह जाती हैं अकेली, ठीक है। उसमें यह भी देखा गया है कि अगर किसी, ऐसा तो नहीं है कि मतलब सारी औरतें अपनी लंबी ज़िंदगी ज़िंदगी लिखवा के लाई हुई हैं, लेकिन अगर किसी ख़ातून की अर्ली एज में डेथ होती है तो ये ज़्यादा चांसेस होते हैं कि वो मर्द जो है वो बच्चों को पालने के बहाने या जिस भी चीज़ के तरह से, और उनको सोशल एक्सेप्टेंस भी होती है कि जी फ़ौरन ही इधर बीवी की वफ़ात हुई और इधर ही लोग कहने लग जाते हैं कि भाई शादी कर लो, शादी कर लो, शादी कर लो, तो ये नॉर्मल समझा जाता है। वो उसके बरक्स अगर ख़ातून जो है, मोस्टली ख़वातीन इसकी तरफ जाती भी नहीं, ये ऑप्ट भी नहीं करती क्योंकि मर्द के बच्चे संभाल लिए जाते हैं, औरतें आके संभाल लेती हैं, लेकिन औरतों के बच्चे मर्द नहीं रखते।
और उसके अलावा भी बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं, लेकिन ख़वातीन जो है वो मोस्टली दूसरे बंदे की तरफ या दूसरी शादी की तरफ नहीं जाती। जाती भी हैं, हम बात करें मेजॉरिटी की, ठीक है, केसेस बहुत सारे हैं हमारे पास, तो वो ये है कि वो नहीं जाती, जिसकी वजह से वो अपनी ज़्यादा लाइफ स्पैन अकेले गुजार देती हैं। उनमें लोनलीनेस ज़्यादा देखी गई है। मर्द जो है वो दूसरी शादियाँ कर लेते हैं और दूसरा ये कि उनका लाइफ स्पैन कम है, तो पार्टनर्स में अगर देखा जाए स्पाउस में, तो उनका उनकी डेथ रेट पहले हो जाती है एज़ कंपेरेटिव टू ख़वातीन। दूसरी बात अगर हम देखें अपनी रियल लाइफ एग्जांपल से ही, वो ये है कि जब आपके पास जो पेरेंट्स हैं वो बूढ़े हो जाते हैं, अगर उसमें माँ आपके पास रह जाए तो माँ का क्या सिनेरियो होता है कि माँ वीक होती है, कमज़ोर होती है। हम अपने इधर सराउंडिंग्स की बात करते हैं, अपने एशिया की बात करते हैं, बाहर भी एज सच ख़वातीन उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं हैं, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा वीक हैं, तो फाइनेंशियली कोई स्टेबिलिटी उनके पास नहीं होती। मर्दों के पास उनकी पेंशन्स आ रही होती हैं, उनके नाम उनका घर होता है, मतलब बच्चे हैं वो बेशक स्टेबल हो गए हैं, लेकिन घर बाप के नाम ही होता है, बाप ही के पास जायदाद होती है, बाप ही जो है is the one who is running the family, लेकिन माँ जो है वो अपना कंट्रोल जल्दी खो देती है। माँ के पास फाइनेंशियली कोई स्टेबिलिटी नहीं होती, वो बेटे पर, पहले वो खाविंद पर फाइनेंशियली डिपेंडेंट होती है और उसके बाद वो बेटे पर फाइनेंशियली डिपेंडेंट होती है, जिसकी वजह से उनको अकेला छोड़ दिया जाता है, उनको ओल्ड एज होम में छोड़ाया जाता है कि भाई इनकी ज़िम्मेदारी हम नहीं उठा सकते और इनके ख़र्चे हम नहीं उठा सकते। इसके बरक्स देखा गया कि जिन ख़ानदानों में बाप अकेले रह जाते हैं, मर्द रह जाते हैं, माँ इंतकाल कर जाती है, वहाँ पर बाप क्योंकि उसके नाम पेंशन होती है, उसके पास पैसे होते हैं, उसके पास ज़ाहिर है वो गाड़ी है, उसको वो ड्राइव करके जा सकता है, वो उस हद तक डिपेंडेंट नहीं होता जिस हद तक एक ओल्ड एज की माँ डिपेंडेंट हो जाती है। जिसकी वजह से देखा गया कि जो ओल्ड एज होम्स में भी ज़्यादातर ख़वातीन पाई जाती हैं, ना कि मर्द। मर्द अपना गुजारा कर लेते हैं, पैसे भी होते हैं, इंडिपेंडेंस भी होती है, एक सोशल सर्कल भी होता है। ख़ातून जिसने सारी ज़िंदगी अपना घर बार संभालने में और बच्चे पालने में गुजारी है, वो एकदम बाहर निकल कर एक ओल्ड एज में अपना आप नहीं संभाल सकती। तो ये डिफरेंसेस देखे गए हैं। इसके अलावा आप रियल लाइफ में आप अपने इर्द गिर्द की कोई एग्जांपल देख सकते हैं, आपके दादा दादी हैं, नाना नानी जो भी अलाइव हैं, उनमें आप देख सकते हैं कि आपको क्या लगता है। ये मेरा ओपिनियन है या मैंने जो अपनी लाइफ एक्सपीरियंसेस से देखा वो यही देखा कि ख़वातीन ज़्यादातर लोनली हैं। मर्द, अगर आपका ओपिनियन ये है कि मर्द लोनली हैं तो आप उसको अपने जो है वो रीज़न्स देकर इस बात को सपोर्ट कर सकते हैं। उसके अलावा आप अपने इर्द गिर्द की कोई रियल लाइफ एग्जांपल्स दे सकते हैं। मैंने पर्सनली अपनी जो दादी हैं उनको देखा कि उन्होंने बहुत एक लंबा स्पैम गुजारा अपने हस्बैंड के बग़ैर, और ज़ाहिर है बच्चे बड़े हो जाते हैं, फिर उनके बच्चे हो जाते हैं, वो लाख प्यार कर लें लेकिन वो टाइम नहीं दे पाते। और पेरेंट्स जो हैं वो ओल्ड एज पेरेंट्स टाइम मांगते हैं, प्यार मांगते हैं, और वो हम उन्हें नहीं दे पाते। अपनी इतनी लाइफ की भाग दौड़ में हम उनको वो इम्पोर्टेंस, वो चीज़ें नहीं दे पाते।
तो इसी तरह आपको जो भी अपने रियल लाइफ में अपने इर्द गिर्द कोई एग्जांपल दिखती है जिसमें आपको नज़र आ रहा है कि कोई ख़ातून है जो बहुत टाइम से ऐसे मेरी अपनी फुप्पो जो है वो she is a window और वो काफ़ी टाइम से उनके बच्चे भी नहीं हैं और वो अकेली रह रही हैं। तो मेरे नज़दीक ख़ातून की एग्ज़ाम्पल्स ख़वातीन की एग्ज़ाम्पल जो अकेली रह रही हैं वो ज़्यादा है। उनकी लोनलीनेस का रेशो मेरे नज़दीक ज़्यादा है। आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं अगर आपको मर्दों का ये पॉइंट ज़्यादा लगता है तो it's up to you पर ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं और इसके अलावा आप कुछ एग्जांपल्स दे सकते हैं अपनी रियल लाइफ से, ठीक है? और रियल लाइफ एग्जांपल्स मांगी हैं, इन्होंने किसी के केस हिस्ट्रीज़ नहीं मांगी, इसलिए नेट से केस हिस्ट्री मत सर्च कीजिएगा। रियल लाइफ एग्जांपल्स जो आपके इर्द गिर्द आपके रिश्तेदार हैं, हमारी एक्सटेंडेड फैमिलीज़ होती हैं, उनमें कोई आपको ऐसे बंदे नज़र आते हैं, लोग नज़र आते हैं तो you can give their example as well. तो I hope I made it all clear. Still any questions तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।